अलो दोस्तो आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं चुकंदर गाजर और संत्रे का जूस जो हमने चुकंदर ले लिया है और दोस्तो ये छी लिया है हमने संत्रे दोस्तो चार संत्रे लिया है आपके लिए बहुत ही पोस्टिक जूस बनाने जा रहे हैं दोस्तो इस जूस का प और दोस्तों यह चुकंदर छिलकर हो गया है तयार दोस्तों सरदी में गाजर के जूस के अंदर यह चुकंदर डालके पीने से आपका खून बढ़ता है हीमोगलोबिन की मात्रा बढ़ती है दोस्तों जरूर एक ट्राइक आपको कम से कम एक केजी चुक अंदर दस या पंदा दिन के अंदर ज़रूर यूज करने चाहिए और दोस्तों यह हमने ली है एक केजी गाजर यह काफी थोड़ी बड़ी गाजर हैं इनमें एक दो ऐसे यूज कर ली तो थोड़ी एक किलो से कम है तो चार गाजर के लगवागी हैं ये और ये जो हम डाइट बनाने जा रहे हैं ये दो गलास के करीब डाइट है तो दोस्तो जो हमरे जूस के लिए जो चाहिए हो सारा इंग्रेडियन्स हमारे पास उफलब्द हो गया है छार संत्रे हैं एक चुकंदर है और चार गाजर है दोस्तो इनसे बना जा रहे है जोस तो दोस्तो यह देखिए हमने कैरोट काट लिया है ये संत्रा काट लिया है और ये चुकंदर काट लिया। अब ये जूस के लिए रड़ी है और ये लगा दी हमने या पे मथीन अब हम निकालेंगा जूस तो दोस्तों सबसे पहले जूस निकालने के लिए हम यूज करना है वो ये देखे इस पे जूस का बटन दिया हुआ है आप दो नुम्बर बटन का ही इस्तेमाल करें इसमी कि तो दोस्तों हम बनाने जा रहे हैं और दूस यह देखें कि ना। कर दो झाल कर दो प्राप जैसे अजिए्ट भॉटेंगर का दो प्राप जीए प्राप जेसे कर दो जैसे था जाने कर दो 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 तो दोस्तों यह हमारा जूस जो है तैयार हो गया है चलिए आप लिकारते हैं आपको इसको तो दोस्तों यह देखिए हमने तीन गलास जूस तैयार कर लिया है यह देखिए यह देखिए प्योर पोस्टिक जूस है दोस्तों इसके अंदर हमने एक चुकंदर डाला है चार गाज़र डाली है चार संत्री डाले सबसे पोस्टिक तुरंत अनर्जी देने वाला ड्रिंक है दोस्तों यह दोस्तों यह अगर आप 15 दिन यूज कर लेते हैं तो आपके चेहर दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कॉमेंट में जरूर बताएं यह देखी दोस्तों सुद्ध घर पे तयार करके पी सकते हैं इसको आप यह देख तीन ग्लास जूस तयार हो गया दोस्तों धन्यवाद दोस्तों